हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। बच्चों क्लास 11th chemistry में चैप्टर सेकंड चल रहा है, जिसमें आज का टॉपिक है आफबाऊ का नियम या आफबाऊ का सिद्धांत। काफ़ी महत्वपूर्ण है बच्चों। इसको समझने के लिए सबसे पहले हम थोड़ा सा बेसिक रूप से समझते हैं कि बोर का परमाणु मॉडल क्या था। कि बोर ने बताया था कि नाभिक के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ पाया जाता है जहां पर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। लेकिन बच्चों इसके बाद ये भी बताया गया, ये जो कोश है, ये जो कक्षा है, इसके अंदर उपकोष भी पाया जाता है जहां पर एस पी डी एफ होते हैं, ठीक है। इसके बाद ये भी पता चला कि इसके अंदर भी रूम होते हैं, कमरे होते हैं, ठीक है। उन कमरों में इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं और फिर उन इलेक्ट्रॉन को भरने का सही तरीका क्या है वो बताता है आफबाऊ का सिद्धांत, ठीक है। ये वृत्ताकार पथ बना रहा हूं ताकि आप लोग थोड़ा सा अच्छे से समझ सको। बेसिक रूप से समझोगे तो आसानी से समझ में आएगा कि भाई साहब हाँ ये आपके पास कक्षा है, ये चार कक्षा हमने बना दिया, ठीक है। पहला जो कक्षा होता बच्चों, यदि मैं आपसे कह दूं, पहला जो कक्षा है वो के है, फिर दूसरा आपका एल, तीसरा आपका एम और ये चौथा आपका एन, ठीक। यदि मैं बात करूं तो इसमें केवल एक उपकोष होता है, आपके दूसरे में एस और पी उपकोष होता है, इसके बाद तीसरे में एस पी और डी उपकोष होता है, चौथे में बच्चों एस पी डी और एफ उपकोष होता है। अब इनमें भी इलेक्ट्रॉन भरने का तरीका होता है कि एस में एक कक्षक होता है, ये एस की बात कर रहा हूं। जब मैं बात करता हूं पी की बच्चों, तो पी में आपके तीन कक्षक होते हैं। कितने कक्षक होते हैं? तीन कक्षक होते हैं। और जब मैं डी की बात करता हूं तो डी में आपके कितने कक्षक होते हैं? डी में आपके बच्चों, ठीक है, पांच कक्षक होते हैं। डी में कितने कक्षक होते हैं? पांच कक्षक होते हैं। और फिर जब मैं एफ की बात करता हूं तो इसमें बच्चों यहां पर सात कक्षक होते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात में दो दो इलेक्ट्रॉन भरेंगे, टोटल चौदह इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं। इसमें टोटल दस इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, इसमें टोटल छह इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, एस में दो, टोटल दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं। अब बच्चों इसको हम तो समझ गए कि हाँ भाई कोष होता है, कोष के अंदर उपकोष और उपकोष के अंदर कक्षक होते हैं, ठीक है। ये आपका कोष है, कोष के अंदर आपका उपकोष भी पाया जाता है एस पी डी एफ, उनमें कक्षक होते हैं और उन्हीं कक्षकों में इलेक्ट्रॉन भरने का क्रम होता है। अब इलेक्ट्रॉन भरे तो जाते हैं, इसको किस प्रकार से भरें, इसके लिए हमारे आफबाऊ के सिद्धांत के आधार पर आप समझोगे। जब आफबाऊ का सिद्धांत समझ जाओगे तो क्लियर हो जाएगा कि किस प्रकार से इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं। इसलिए सबसे पहले मैं थोड़ा सा यहाँ पे इसके क्रम के लिए, इसको मैं कह सकता हूं बच्चों कि एक प्रकार से आरेख। चलिए समझते हैं। हम समझते हैं कि पहला कोष होगा, दूसरा कोष होगा, तीसरा कोष होगा, चौथा कोष होगा, इसमें कोषों की संख्या बहुत ज्यादा होगी। तो यहां से चलते हैं, मान लीजिए हमारा फर्स्ट कोष में वन एस होगा, फिर दूसरा आपका टू एस, फिर आपका थ्री एस, फिर आपका बच्चों फोर एस, फिर आपका फाइव एस, फिर सिक्स एस, इसके बाद सेवन एस, ठीक है, सेवन एस तक जाएगा, आगे आप लो आठ एस, है ना, ये हो गया।
इसके बाद आपका पी होगा, क्योंकि चार उपकोष होते हैं, तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ टू पी, फिर बच्चों थ्री पी, फिर फोर पी, फिर फाइव पी, फिर सिक्स पी, फिर सेवन पी। पी हो गया। इसके बाद डी की बात करें तो आपका थ्री डी, फिर बच्चों आपका फोर डी, फिर आपका फाइव डी, फिर आपका सिक्स डी। इसके बाद एफ की बात करते हैं तो एफ में आप देखिएगा, मान के चलता हूं यहां पर फोर एफ और आपका ये फाइव एफ। अब इसको थोड़ा सा मैं सजा देता हूं बच्चों, जैसे इसको आप इसके अंदर रख देंगे थोड़ा सा अच्छा दिखेगा, क्योंकि पेपर भी बनाना पड़ता है ना, इसलिए आपको दिक्कत नहीं होगी। ओके, तो ये मेरा क्रम हो गया बच्चों। अब मुझे इलेक्ट्रॉन भरना है ना, इसके लिए थोड़ा सा आपको देखिएगा कैसे तैयारी करना है, इसके लिए थोड़ा सा आप लोग ध्यान देंगे। देखिए कुछ इस प्रकार से हमको खींचना है। जैसे मान लीजिए हमारा टेढ़ा, टेढ़ा के लिए ये देखिएगा ना थोड़ा सा, ये देखो आप, ये देखो आप लोग, ठीक है, ये आपका टेढ़ा हो जाएगा। तो सेम इसी प्रकार आपको नीचे तक करना बच्चों, ठीक है। जैसे मैंने टेढ़ा लाइन खींचा ना, ऐसे देखो, फिर इसको ऐसे ऐसे, ये क्रम से आपको खींचना। बिना स्केल की सहायता से मैंने खींच दिया। अब कोई सोचेगा स्केल हो तभी होता है, ऐसा नहीं है, बिना स्केल की सहायता से मैं ऐसा कर सकता हूं। अब इसके आगे को देखिएगा, देखिए मैं कैसे मिलाता हूं, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा ना। इसको डायरेक्ट नहीं मिलाना है, इसको बच्चों आपको ऐसे ले जाना है, फिर इसको ऐसे यहां से कनेक्ट करना है, ठीक है। फिर उसको आपको बच्चों ऐसे ले जाना है और फिर आपको इससे कनेक्ट करना है। ये आपको ऐसे ले जाना है। एग्जाम में यदि आफबाऊ का नियम पूछ दिया ना बच्चों, तो मैं गारंटेड कहता हूं आपसे बनेगा। ये क्रम है, आपको ऐसे ले जाना है, फिर इसको ऐसे जोड़ देना है, फिर इसको बच्चों ये क्रम है, इसको सीधे ऐसे ले जाना है और फिर ऐसे जोड़ देना है। ऐसे ही क्रम इस बार मैं स्किप नहीं करूंगा वीडियो, क्योंकि आपको दिक्कत ना हो सके। लाइन खींचना आसान था, अब दो लाइन बन चुके हैं, तो अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम, ये आपका क्रम है। अब ये लाइन जिधर से जाएगी ना बच्चों, इलेक्ट्रॉन का भरने का क्रम वही होगा। जैसे यहां से गया, इधर आया, फिर इधर गया, मतलब वन एस के बाद टू एस में पहुंचते हैं। तो यहां पर मैं लिखते भी जाऊं यदि क्रम तो कोई दिक्कत तो नहीं होगा। पहले हम वन एस में भरेंगे बच्चों, ठीक है, वन एस में बढ़ते हुए ऊर्जा स्तर के क्रम में भरा जाता है इलेक्ट्रॉन। इसके बाद हम कहाँ पहुंचे, वन एस के बाद कहाँ पहुंचे, टू एस में, तो टू एस में पहुंच गए, ठीक है। इसके बाद बच्चों हम कहाँ पहुंचेंगे, टू एस के बाद इधर से जाएंगे तो टू पी में पहुंचेंगे, तो फिर हमने टू पी में पहुंच गया। फिर बढ़ता हुआ क्रम आगे देखिएगा बच्चों, इसके बाद हम कहाँ पहुंचेंगे, यहाँ पे थ्री एस में, तो थ्री एस में हम पहुंच गए, ठीक है। ऐसे हम धीरे धीरे चलते जाएंगे और आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। फिर पहुंचेंगे बच्चों थ्री पी में, फिर फोर एस में, थ्री पी में, फिर फोर एस में। तो यहाँ पर पहुंचेंगे हम थ्री पी में, फिर पहुंचेंगे फोर एस में। आगे का कड़ी देखते, आगे का कड़ी देखते हैं बच्चों, यहाँ तक क्लियर है। फिर यहाँ पर पहुंचेंगे तो थ्री डी में पहुंचेंगे, फिर आपका थ्री डी होगा, फिर उससे बाद फोर पी होगा, ठीक है। फोर पी के बाद बच्चों कहाँ पहुंचेंगे, फाइव एस में पहुंचेंगे, फाइव एस में पहुंचेंगे, फाइव एस यहाँ पहुंच गए, फिर ये क्रम इधर से जाएगा, फिर ऐसे आएगा, फिर पहुंचेंगे हम फोर डी में, फोर डी के बाद बच्चों फाइव पी में, ठीक है, फाइव पी के बाद हम कहां पहुंचेंगे सिक्स एस में, फिर आगे बढ़ते हुए क्रम में यहां पहुंचेंगे, फिर पहुंच जाएंगे यहां पर, इसके बाद आप पहुंचेंगे फोर एफ में, फिर फाइव डी में, ये आप देखिए ना ये क्रम है आपका, फिर सिक्स पी आपका पहुंच जाता है बच्चों, ठीक है, फिर आपका सेवन एस, ठीक, फिर यहां से पहुंचेंगे ऐसा, फिर यहां पर आ जाएंगे, तो आपका फाइव एफ, फिर सिक्स डी, फाइव एफ के बाद सिक्स डी, फिर सेवन पी और एट एस। इससे ज्यादा आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालोगे ही नहीं। ये आपके बढ़ते हुए ऊर्जा स्तर के क्रम है। आफबाऊ का नियम क्या है? देखो, आफबाऊ एक जर्मन शब्द है जिसका अर्थ बनना है। यह सिद्धांत इलेक्ट्रॉनों के विभिन्न कक्षकों में भरने से संबंधित है। इसके अनुसार परमाणु में कक्षक ऊर्जा के बढ़ते हुए क्रम में इलेक्ट्रॉन पूरित होते हैं। दूसरे शब्दों में पहले उपलब्ध कक्षकों में न्यूनतम ऊर्जा वाले कक्षक में इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं तथा उसके बाद उच्च ऊर्जा वाले कक्षक में इलेक्ट्रॉन पूरे होते हैं। और ये क्रम है, ये आपका क्रम है जो मैं आपको बता रहा था, ये क्रम है, एक्चुअल में ये क्रम है, वही चीज यहाँ पे बना हुआ है, ठीक है। अब मैं बिना स्केल की सहायता से यहाँ पे बनाया ताकि आपको दिक्कत ना हो सके। देख लो भाई क्या प्रॉब्लम है इसमें, इन दोनों में क्या प्रॉब्लम, वही है ना आफबाऊ का नियम, सेम है ना। बढ़ते हुए ऊर्जा क्रम में हम इलेक्ट्रॉन भरते हैं, ठीक है बच्चों, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए अब हम जैसे भरते हैं, जैसे हाइड्रोजन का हमारा परमाणु क्रमांक एक, तो वन एस में भरा जाएगा, वन एस वन, ये वन एस में भरा जाएगा। अब ये आपसे बन रहा है ना, फिर चाहे आप इसको तैयार करो, रट्टाफिकेशन तो नहीं करना, जितना आप इसको प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छे तरीके से बनेगा। हाइड्रोजन हो गया, हीलियम हो गया बच्चों, तो वन एस टू। सबसे पहले एस में दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, पी में अधिकतम छह इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, डी में अधिकतम दस इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं और एफ में अधिकतम चौदह इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं। एस पी डी एफ, ठीक है बच्चों, ये आपको क्रम याद रहना चाहिए। एस में अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन, पी में अधिकतम छह इलेक्ट्रॉन, डी में अधिकतम दस इलेक्ट्रॉन, एफ में चौदह इलेक्ट्रॉन, इतना भरेंगे, इसके बाद आगे चलेगा। हाइड्रोजन हीलियम हो गया, लिथियम का परमाणु क्रमांक तीन, तीन है ना बच्चों, वन एस टू, एस में दो इलेक्ट्रॉन भर गया। देखो वन एस में पहले इलेक्ट्रॉन भरे, फिर पहुंचेंगे हम टू एस में, तो फिर टू एस में आप भरेंगे तो आपका टू एस टू हो जाएगा, ठीक है, ये आपका हीलियम हो गया। हाइड्रोजन हीलियम लिथियम, लिथियम हो गया। फिर बेरिलियम का परमाणु क्रमांक चार, तो बच्चों वन एस में भरेंगे दो इलेक्ट्रॉन, फिर टू एस टू इलेक्ट्रॉन, देखो जरा वन एस में भरेंगे फिर टू एस में पहुंचेंगे। इसके बाद बोरान हो गया पांच, तो बच्चों देखिएगा वन एस में टू इलेक्ट्रॉन, फिर टू एस में टू इलेक्ट्रॉन, पांच है ना, फिर पहुंचेंगे टू पी, टू पी में वन, देखो जरा वन एस के बाद टू एस फिर टू पी में पहुंचते हैं, ठीक, ऐसे ही आगे क्रम चलते जाओ। बोरान हो गया, कार्बन हो गया, तो आपका वन एस टू, टू एस टू, फिर छह होता है, पी में अधिकतम छह भर सकते हैं, तो भाई इसके पास तो छह नहीं है टोटल, दो दो चार और दो छह टोटल है, इतना छह हो गया। भाई पी में छह भर सकते हैं, लेकिन इसके पास होता ना। जैसे मैं बात करता हूं नियान, नियान का परमाणु क्रमांक दस, देखिएगा वन एस टू, फिर टू एस टू, फिर टू पी में कितने इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, छह, तो छह भर दिए क्योंकि इसके पास दस थे, तो दो दो चार छह दस हो गया। ऐसे ही आप सोडियम का भरो, सोडियम परमाणु क्रमांक ग्यारह, तो पहले वन एस में भरेंगे, फिर टू एस में भरेंगे, फिर टू पी में भरेंगे, फिर थ्री एस में भरेंगे। टोटल ग्यारह है ना, तो दो दो चार छह भर दिया और एक दस, सॉरी दो दो चार छह दस एक ग्यारह। देखो वन एस में भरेंगे, फिर टू एस में भरेंगे, फिर टू पी में भरेंगे, फिर थ्री एस में पहुंचते हैं। ऐसे में बच्चों कैल्शियम की बात करता हूं, परमाणु क्रमांक बीस, तो देखिएगा one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, देखो कितना होगा, दो दो चार चार छह दस, दो बारह छह अठारह, लेकिन बीस है। देखो थ्री पी के बाद कहां, मैं तो वैसे भी भर सकता हूं, लेकिन थ्री पी के बाद फोर एस पर पहुंचते हैं, तो यहां पर आपका हो जाएगा फोर एस टू। ये क्रम मैं ये सब क्यों बता रहा हूं, क्योंकि ये क्रम जो भरने का क्रम है ना, वो आपके मन में भी फीड हो जाए कि हाँ ऐसे इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं, आपको दिक्कत नहीं होगी ना। आप किसी का भी निकाल सकते हो। जिंक का है, जिंक का आपका परमाणु क्रमांक तीस है, देखिए जरा one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, four P six, ठीक है। लेकिन ये फोर एस के बाद यहां पे होता है आपका थ्री डी, तो यहां पे बच्चों फोर पी हम नहीं लिख सकते हैं, देखना ना, ये आपका फोर एस था, फोर एस के बाद थ्री डी में पहुंचते हैं, देखिएगा ये फोर एस है, फोर एस के बाद थ्री डी में पहुंचते हैं, तो यहां पर हम थ्री डी लिखेंगे और थ्री डी में दस इलेक्ट्रॉन भरेंगे, दो दो चार छह दस, दो बारह छह अठारह, दो बीस दस तीस, ये आपका क्रम हो गया। तो किसी भी आप परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकाल सकते हैं इस क्रम में। हाँ धीरे धीरे ध्यान रखना है, एस में अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन भरेंगे, पी में अधिकतम हम छह इलेक्ट्रॉन भरेंगे, डी में अधिकतम दस इलेक्ट्रॉन भरेंगे, एफ में अधिकतम चौदह इलेक्ट्रॉन भरेंगे, इससे ज्यादा हम इलेक्ट्रॉन भरेंगे नहीं, इतना आप लोगों को थोड़ा सा याद रखना है। ठीक है बच्चों, चीजें क्लियर है, समझ में आ गया, उम्मीद करता हूं कि आप समझ भी गए होंगे, वीडियो भी पसंद आ रहा होगा बच्चों। प्लीज वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर दे, इसी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसका हैंड रिटन नोट्स लेना है तो कंटेक्ट नंबर है छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, इस नंबर पर आप कंटेक्ट कर लें, ओके। या डिस्क्रिप्शन पे ऐप का लिंक होगा, ऐप भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।